महिंद्रा अपनी नेश जनेरेशन स्कॉर्पियो को लॉंच करने वाला है जो बहुत ज्यादा हाइटेक होने वाली है लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज केलियर कर दूँ कि महिंद्रा स्कॉर्पियो को गिलोगल एंसी एपी में 5 मैंसे 0 श्टार म जो पॉली हाइटेक तरीके से इसे फीचर मिलने वाले है आपको 5 ऐसी बाते जो न्टी मेंद्रा स्कॉर्पियो को अलग बनाती है पुरानी स्कॉर्पियो से लेकिन महिंद्रा ने अपनी एक स्ट्टेजी बना लिया कि हम अपनी गाड़ी को फुली हाइटेक फीचर साह ल क्या की सेल्टोस हो एम जी हेक्टर और टाटा की सफारी हो क्योंकि महिंद्र अपनी गाड़ी में 4x4 जरूर ओफर करेगा वह स्यूवी ही क्या जिसके अंदर को 4x4 को ऑफ़सन ही ना मिले अब पहले पॉइंट की बात कर लें तो वह है इसका इंजन न्यू स्कॉर्प्यों के सब्सक्राइब 2.2 लीटर का एम होको फोर सिलेंडर बीए 6 डीजल इंजन जो लगव 150 बीएच्पी की पावर प्रोडूस करके देगा यह दोनों ही इंजन आपको सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक और सिस्पीड दो मैनूल टांसमिशन साथ देखने को मिलेंगे और इन दोनों ह ज्यादा बहता है एक सेग्मेंट के अंदर क्योंकि टाटा सफारी एम जी हेक्टर प्लस और नेश जलने से हुंड़ाइगी अलगजार में आपको फोर फोर को आप्सन नहीं मिलता कहीना कहीन महिंदरा के लिए एक प्लस है कि इन तीनों गाड़ियों में आपको फोर फोर क जरूर देगा और नियू महिंदरा स्कॉर्पियों के अंदर आपको एक संरूप भी देखने को मिल सकता है जो बहुत ही ज्यादा हाइट है क्योंकि कहीना कहीन स्कॉर्पियों अब एक ब्रैंड बन चुका है और इतने ज्यादा हाइट फीचर से लॉंच होने के बाद कई स इतने हाइटेक फीचर के साथ बदलाव नहीं किये गए थे अब दूसरे पॉइंट की बात कर लें वह सेफ्टी इस गाड़े में आपको एबियास एबीडी इलेक्ट्रों इस्टेविडी कंट्रोल ट्रेप्सन कंट्रोल हील डिसेंट कंट्रोल हील होल्ड कंट्रोल आयोसक इस न्यू महिंद्रा स्कॉर्पियो अपने प्लैट्फोर्म पर ही बिनाए जाने वाली है अंदर टॉप बेरेंट में फोराइफ फोर का उप्सन मिलेगा जो महिंद्रा की थासी लिया जाएगा और इस गाड़ी की माइलिज की बात करें तो इस गाड़ी के अंदर आपको 12 सा 13 का ही माइलिज मिलने वाला है और इसकी टॉप स्पीट 170 माइल पर आवर होने वाली है इस गाड़ी में डूल टोन कलर का ब्लैक और बेज कलर का इंडियर में देखने को मिल सकता है और इसके अंदर थ्री स्पोग फ्लैट बोटम स्टेरिंग वील मिलेगा और इसमें सेम प्रिया बदलाव किये गाए है इसके अंदर दस इंका इंस्ट्रुमेंट कलस्टर सिस्टम इसके अंदर वर्टिकली होडिजंटर रियर एस इवेंट पूस स्टार्ट स्टॉप बटन और इसके अंदर मुल्टि फ्रक्शनल स्टेरिंग वील थर्ड रोव फ्रंट इसके अंदर आपको कार्ट टेकनोलोजी और वायरलेस चार्जिंग अटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और पावर अट्जेश्टोर ड्रावर सीट एंड को ड्रावर सीट और इसके अंदर आपको पैनारोमी संदूप भी देखने को मिल सकती है न्यू महिंद्रा स्कॉर प तो वह है उसका अगस्टिरियर इसके काफ़ी बड़ा होने वाला है क्योंकि इसके इसके इससरी काफ़ी दर बदलाव कि गया है अगर हम कुछ सपाइस सौर्स को देखें तो इसके अंदर आपको लॉइः बमपर लॉइट और लार्ज बंपर देखने में मिलेगा डिजैन के साथ इसके अंदर इंटेगरेटर गिल देखी दी गई है और इसके अलावा इसमें प्रोजेक्टर हेडलाइट विच एलेडी डी आरेल्स एंड एलेडी टेल लैम्प और फोड डीज ब्रेक के साथ दिया गया है सब कुछ और नियू महिंद्रा स्कॉर्पियो को सिटी में ह आई वेवे पर और हाइज स्पीट पर टेस्टिक करते देखा गया है और एक्स्ट्रीम वैदर में भी टेस्टिक करते वह देखा गया है क्योंकि यह गार्ड़ी जएदा रिलावल बन सके इसलिए इसकी तनी ज़दा टेस्टिंग की जा रही है और इसके लास्ट कि इसका expected price क्या होने वाला है इसका expected price 12 lakh से start ओकर 19 lakh उपीज तक हो सकता है अगर वीडियो अच्छी लगे तो कैनल को सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो